पढ़ो लिखो भाई पढ़ो लिखो जी पढ़ो लिखो कर तुम सब साथी बन जाओ होशियार बहना बन जाओ होशियार पढ़ो लिखो कर तुम सब साथी बन जाओ होशियार अक्षर ग्यान की दीप जला लो कट जाए अंधियारा पडोली को भाई, मेरी बैना पडोली को जी आँआईई काखा गगा पडोली को जी आँआईई काखा गगा पडोली को जी निरक्षरता एक अभिशाप है और आज प्रतेक दूसरा भारतिये निरक्षर है हमें इस अभिशाप को मिटाना है, पूरे देश को साक्षर बनाना है ये एक बड़ी चुनौती है, किसी भी राष्ट्र के लिए इससे बड़ी चुनौती और क्या हो सकती है? पूस्ट पूस्ट थाजब प्रच्ट बड़ी चुनौती है बड़ी चुनौती है ये इससे लिए इसी चुनाथी के मद्दे नजर पाँच मही उनिस सो अथासी को राश्ट्रिय साक्षरता मिशन का शुभारंब हुआ 1995 के अंद तक पहुंचते पहुंचते 800 लाक निरक्षरों को कार्यात्मक रूप से साक्षर बनाया जा सका कार्यात्मक साक्षरता का माईने महज अक्षर ग्यान नहीं है इसका माईने है विकास, तरक्की, राश्ट्रियता, एकता, समानता और परियावरन तथा परिवार के अधर्शों के प्रती जाग रूपता लेकिन क्या राश्ट्रिय साक्षरता मिशन इन उदेशों में काम्याब हो सका हमने पूछा राश्ट्रिय साक्षरता मिशन के महानेदेशक भासकर चैटर जी से कि अग्ड बद्राश्टता चैटर ओने युड़ लुड़ बद्रेश अग्याप बिवार प्रदेश लुड है विघर प्रदेश माध्यप्रदेश और राजस्थान यहाइ्ट आरियाज साथ तॉर्द फॉर्मृब्रेश इन वहाने लुड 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 हैंँ़्टी इन य इसे ही काम्याबी का प्रतीक है जिला जाबुआ। इस इलाके की पहचान सिर्फ यही कि पढ़ाई लिखाई की बात हो तो देश में सबसे पीछे और जनसंख्या वृद्धी अपराद और शिशु मृत्युदर के आखड़े हो तो मध्य प्रदेश में सबसे आगे। उस पर से त्रासदी यह कि जिला जाबुआ की तीन चौथाई अबादी गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करती है। पलायन की दर 55 से 80 प्रतिशत है। जाबा जिला 87% पॉपलेशन ट्राइबल है। यहां का सिशु मृत्तदार हाइस्ट इन स्टेट एक से पैंतालीस पर थाउजन लाइफ वर्थ थी। बर्थ रेट बहुत ज्यादा 42.65 डारियल डैथ्स बहुत होती थी। अधिकांश जो स्वास्त के इशूज है वो अग्यानता से जोड़े हुए है। और जाबा जिले में जहां लिट्रेसी सबसे कम है पूरे देश में। और जहां पर की सारी बसाहट बहुत छितरी छितरी फैली फैली हुई है। तेरा सुचपन गांवें परंतु आथ हजार हैं। इसके कारण से कोई भी संदेश को प्रभावी तॉर पर पहुचाना बहुत कथिन हो गया था। सिए जयाब भाश सरी जागवा है। खाल वटावा है क्यावा जच प्रॉप। अपर्शन फॉर कोई मिवें पर प्रॉप। आपट प्रॉप। मृपुर यहां प्रॉप। मृप। लुझत प्रॉप। थीप। पहले यहां पढ़ने लिखने को कभी प्रात्मिक्ता के तौर पर नहीं लिया जाता था 13 प्रतिशत की नियुंतम साक्षरता दरवाले इस जिले में मात्र 6 प्रतिशत औरते ही पढ़ सकी थी आज जाबुआ के कुल 1356 गाउं में 1500 प्रात्मिक शालाएं और 1269 आंगनवाडियां है प्राण शिक्षा में तो उपस्तिती शत प्रतिशत है कभी अनपढ रही औरते आज सफल सरपंच हैं जो कभी अपराद करते थे वे ही आज शिक्षा का प्रकाश बांटते हैं प्रणी का अलह सराबी पीते हैं लोटी भी करते थे चावरी भी और दागर भी करते हैं और गः में किसी के दो बैल थे वह बेल बैल याज दोए कि अब देरे देरे को समझ में इनको पढ़ने के लिए शासेचा केने सब रहे जब से पढ़ने के इनको ज्न मिला और हमने में इनको बताया कि ये सब जागरूता से काम होता है आपने स्वरा सोर एंगदान काड़ून का ने काड़ून हमारे गाउं में इसकुल होने के कारण अब बच्चों को इसकुल भेज रहे लड़के और लड़कियों के लिए अब हमारा लोग थोड़ा समझदार हो गए हैं और अब दारों पिना लोगों ने सोड़ दिया है तो अब हमारा गाउं का विकाद थोड़ा बढ़िया हो रहा है देड़ दो साल पहले जब साक्षरता की चाप जाबुआ की इन दिवारों पर पड़ी तो स्थितिया सचमुच बहुत विशम थी जटेल पठारी भुगोल और उस पर छित्री हुई अबादी यहां के विकास में आज भी सबसे बड़ी बाधा है बयान में प्रतिशत आबादी यहां गाउं में रहती है कुल आबादी का 80 प्रतिशत हिस्सा आदिवासी भीलों का है एक अरसे से जंगल ही इनके जीवन यापन का साधन रहे हैं जब जंगल नहीं रहे तो भूक और गरीबी का दंश इन्हें जेलना ही था कुछ बरसों से बनों की जो कटाई हुई है उससे बन बहुत बिगड़ी स्थिती में पहुँच गया है अब हाला दिया है कि जले का डबे परिसद बिगड़े बनों की स्थिती में आता है कुछ बन तो विल्कुल मिर्वानी करण हो गए हैं जहां से बन शेत रहे जंगल खतम हो गए हैं इन सब का बनों का विनास का गरामीरों के जजीपन पर बहुत प्रभाव पढ़ा है उनके जीवन आपन के इस तर में काफी मुश्किलें आई हैं और इनके दुस्क्रभावों के परसुपी भी होता रहा है कि आजबासी लोगों को काफी दूसरे रोजगार की तलास में जले से बाहर जाना पड़ता रहा है ऐसे में साक्षरता की रोशनी बाटना जितना मुश्किल था उतना ही जरूरी भी राष्ट्रिय साक्षरता मिशन के लिए यह एक बड़ी चुनाती थी प्रोजेक्ट मंजिर हुआ था जिसमें के 36 लाग रुपे का संक्षन मिला था उसके बाद चुकि यहां की इस्तीती ऐसी कि 16 महीने में संभवनी हो सका बारा मेने तक मारा वातार निर्मान करने का काम हुआ इसमें मिशन के व्यवस थापकों ने समझदारी से काम लिया और लोगों की श्रद्धा और विश्वास को ही निरक्षरता के खिलाफ अपना हतियार बनाया गाओं गाओं में आखर देव की स्थापना की आखर देव यानी साक्षरता का देवता इस अनोकी परिकल्पना ने तो यहां कमाल ही कर दिया लोग आखर देव को ही नहीं बलकि साक्षरता के कारेकरताओं को भी पूजने लगे शिक्षा के प्रती उत्साह यहां चरम सीमा पर है क्लास में उपस्थिती बढ़ी है लोगों में उत्साह बढ़ा है बच्चे स्कूल आने लगे हैं और अब जब चुकि सिक्षा में लोगों की रुच बढ़ी है साक्षरता अभियान जो रात में चल रहा है उसमें लोगों की संख्या बढ़ी है साक्षरता मिशन ने साक्षरता अभियान को और रोचिकर बनाने के लिहाद से नाटे मंडलियां बनाई है इस पूरे प्रयास में शिक्षक सामाख्या कारे क्रमों की भूमिका को नकारा नहीं जा सकता शिक्षक सामाख्या कारे क्रमों के जरिये ही शिक्षक के तौर तरीकों को इन आदिवासियों के अनुकूल बनाया जा सका यह जरूरी भी था साक्षर्ता के कठिन प्रयासों ने यहां जिन्दगी का माइने ही बदल कर रख दिया है चाहे वो हमारे हेल्थ के प्रोग्राम्स हैं चाहे वो हमारे परियावरन संबंदी प्रोग्राम्स हैं चाहे वाटरशेट संबंदी प्रोग्राम्स हैं संयुक्वन समीतियों के गठन संबंदी प्रोग्राम्स हैं या महिलाओं को ताकत देने के प्रोग्राम्स हैं उन सब में इसका परिणाम परिलक्षित हुआ है, इसके साथ साथ हमने सामाजिक बुराईयां नशाबन दी है और अंदविश्वास हैं, इसके प्रती भी लोगों में काफी चेतना इनसाक्षता अभियान के माध्यम से की है प्रेन डकैती के लिए कुख्याद गैंका सरगना चैन सिंग अब खुद तो पढ़ता ही है, औरों को भी पढ़ने को कहता है शराबी बच्चु को तो शराब से ही घणा हो गई यह बजला है जिसने कभी साक्षरता कारेकरताओं पर पत्थर फैंके गालियां दी वही बजला अब साक्षरता कारेकरवों में ना सिर्फ शामिल होता है बलकि पढ़ता भी है शराब और अपरात के लिए बदनाम रहे गाउन ढंढ़निया की उर्मा भाई आज एक सफल सरपंच है उर्मा भाई के मन में गजब का आत्म विश्वास और विचारों में गजब की जागरती है देश के सरवाधिक निरक्षर जिला जाबुआ की धरती है आज अक्षरा है साक्षर्ता प्रयासों की इससे बड़ी सफलता और क्या हो सकती है नतनी न लईयो जुमका न लईयो जहां अगस्त 1995 तक 343 जिलों के शामिल होने से संपून साक्षर्ता अभियान को विस्तार मिला है वहीं उत्तर प्रदेश का उत्तरांचल भी इससे अचूता नहीं है दुनिया इस इलाके को अलक नंदा की प्रभा के लिए जानती है पुरान कहते हैं भगिरत के गंभीर प्रयासों से गंगा अवतरत हुई ये सच हो ना हो लेकिन ये बात सच जरूर है कि शिवालिक के इन परवश रंकलाओं के बीच यहां आज दूसरे भगिरत हैं एक दूसरी गंगा है ज्यान की गंगा ये दूसरी गंगा कैसी है ये दूसरे भगिरत कौन है ये दूसरे भगिरत हैं, गाउं गाउं में साक्षरता की मशाल जगाते, चमोली के ये नन्ने नन्ने बचे और नौजवान ये दूसरी गंगा है, अंध विश्वास और अज्यानता के बीच अपना रास्ता बनाती राष्ट्रिय साक्षरता मिशन की टोलियां पढ़ने पढ़ाने की इन कोशिशों का परिणाम ये है कि तीन बरस पहले सत्तर हजार निरक्षरों वाला चमॉली आज साक्षर है जितने हमारे यह इनरोल हुए हैं पंजी कृत हैं जो हमारे निरक्षर वो टोडल है हमारे हैं 84,676 जिन में से हैं हमारे पूरुस हैं 15,187 महला हैं 59,489 और इन में से 22,303 अने 6, yok 1, 출ur निरक्षर हैं ये पंजी किरत हैं इन में से जिन्होंने बुक फस्ट कंप्लीट किया है जिन्होंने गड़ परिविस्टा भाग पढ़ लिया है वह हैं 6,591 जो पढ़ रहे हैं भाग एक को वह हैं 18,085 भाग दो पढ़ रहे हैं जो जिन्होंने बिल्कुल कंप्लीट कर दी है वह हैं 91,206 और जो इसमें भाग यह परिवर्तन राष्ट्रे साक्षरता मिशन के अथक प्रयासों का परिणाम है इस कोशिश में सबसे पहले गाउंफ पंचायत से लेकर ब्लॉक और जिलास्तर तक सर्वेक्षन किया गया गाउं के लिए तो कोडिनेशन के लिए तो हमारे कोडिनेटर हैं उनों गाउं का ब्लॉक साक्षरता समिट के जो कोडिनेटर हैं नया पंचायत साक्षरता समिट के जो कोडिनेटर हैं वह आपस में ताल मेल बिठा करके सारी सूजना हैं ब्लॉक साक्षरता समिट को देते हैं उत्तर प्रदेश के इस सिमान जन्पद में सर्विक्षन के दौरान अर्शिक्षा ही नहीं शेत्र में फैली विभिन भ्रांतियों और विसंगतियों के बारे में भी विस्तरत जानकारी मिली चूंकि स्कूल के चात्र चात्रा ही सरवादिक साक्षर थे इसलिए इने ही साक्षरता अभियान का माध्यम बनाया गया इन्हें भगिरत का नाम दिया गया भगिरत शब में लोगों की पहले से ही आस्था थी इसलिए समझाना कुछ आसान हो गया हमारे कैंपेन का नाम ग्यान गंगा है कमला ने तो कभी सोचा ही न था कि वह कभी पढ़ेगी इसे पश्टावा है कि मा ने पढ़ाया क्यों नहीं सत्तर वर्ष्य लीला ने तो पढ़ने के लिए बकाएदा सो रुपे का चश्मा खरीदा उत्रान चलके इन पहरूँ को यूं पढ़ते देखना सच मुच सुखध है और सक्षर्था के राष्ट्रे प्रायासों का यही मुल उदेशे भी है बैया भी जा रहे भोजी भी जा रही बैया भी जा रहे भोजी भी जा रही बैया भी जा रहे भुजी भी जा रही जा रहे जेठ जठा नीरे पढ़ने चलियो राजा अब ये जानना महत्वपून है कि साक्षर्ता को बढ़ावाय देने की तमाम योजनाएं समाज के विभिन पहलूं को किस तरह प्रभावित करती हैं Well principally we have been able to address ourselves to the four Hindi speaking states of Bihar, Uttar Pradesh, Rajasthan and Madhya Pradesh. We have been able to link up literacy with other developmental programs and this has given us a new sense of momentum. One of these is our family welfare program. Literacy in its three primers has propagated the messages of birth control, of putting a ceiling on the growth of our population and it has linked up these issues with the other broader considerations of sanitation, women's health measures, hygiene factors and so on. साक्षर्ता के प्रभाव को ज्यादा करीब से देखना है तो बिहार के जार्खंड के जंगलों में चलना होगा. नितर हाट की तराई की काली कोईला खदानों में शिक्षा की तस्वीर इतनी उजली हो सकती है, ऐसा कभी किसी ने सोचा भी ना होगा. कारण की ज्यार्खंड के ये जंगल बाहरी दुनिया से कभी इसकदर कटे हुए थे कि यहां रहने वाले आदिवासियों के बच्चे जूते की पच्चाब भर से दूर भागते थे. आज ये दूसरे जागरूग बच्चों की तरह स्कूलों में पढ़ते हैं, पर देशियों से खुल कर बात करते हैं, श्रम, सफाई और परियावरन का महत्व समझते हैं, इतना ही नहीं, अब तो ये खुद आगे बढ़कर शिक्षा का नारा भी बुलंद करने लगे हैं. साक्षर्ता प्रयासों की यह एक बड़ी सफलता है, इन प्रयासों में सरकारी अनुदान प्राप स्वयम सेवी संगठनों की भी बड़ी भागेदारी रही है। जो नहीं पड़ पाते थे, जिनकी पढ़ने में रुची नहीं है, उनके लिए श्रम निकेतन है। इसका उदेशे बच्चों को इस लाइक बनाना है, जिससे ये अपनी रोजी रोटी खुद कमा सकें। बड़ों की जिन्दगी को भी प्रभावित किया है। कहना ना होगा कि साक्षर्ता प्रयासों के बाद अब यहां एक नई दुनिया है। लोगों के पास काम है और बच्चों के पास एक सुखत भविश्य संजोने के अफसर। जो हम पढ़ेंगे फिर ना चलेंगे। जो हम पढ़ेंगे भी ना चलेंगे। आज साड़े साथ करोड निरक्षर साक्षर बनने की प्रक्रिया में अपना नाम दर्स करा चुके हैं। महत्वपून ये है कि अगला लक्ष क्या है और उसे प्राप्त करने के लिए क्या योजनाय प्रस्तावित हैं। जी हां, साक्षरता निश्चित ही एक मिशन है, एक संकल्प है, एक ऐसा संकल्प जो समाज के हर वर्प को एक नई ताकत, एक नई उर्जा प्रदान करता है, विक्सित करता है। The total literacy campaign has been a total campaign in the sense that it is not only a governmental campaign, but there are non-governmental organizations, there are volunteers and there are district machineries which are totally and actively involved in this. Now this kind of a cooperation, which is one could call a total societal response, must continue. And if it continues, the future is very, very bright. पढ़ो मंगल, पढ़ो समारू, बुधिया दी दी पढ़ो, तुम भी बुधिया दी दी पढ़ो, शोशन में तो दिन गुजर गई, आप तो सब कोई जागो। पढ़ोलिको भाई, जिरी बहना पढ़ोलिको जी। पढ़ोलिको जी। पढ़ोलिको जी।